नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Civil Execution में। और आज के वीडियो में बहुत ही ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, खासकर जो सिविल इंजीनियर्स हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है, जो घर बनाते हैं या फिर बनाने जा रहे हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि कभी कभी आपने देखा होगा कि बोरिंग आप कर देते हैं, कभी कभी बोर कोलैप्स हो जाती है। साथ ही साथ कभी कभी आपने पता चले पंप वम्प सब कुछ इंस्टॉल कर दिया, पानी कुछ दिन दिया, फिर ब्लॉक हो गया। आखिर ये सारी गलतियां कहाँ होती हैं, कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं, और यदि आप अभी नया बोर करवाएंगे तो आपको क्या कॉस्ट लगने वाली है, एकदम एक्चुअल बताऊंगा कि अभी 2024 में क्या रिसेंट रेट चल रहे हैं, या फिर और भी चीज़ें हैं कि आपको कितना तक बोर रखना है। जैसे गर्मी में सबसे ज़्यादा समस्या आती है कि आपका पानी सूख जाता है, कभी-कभी क्या होता है कि मोटर आपको पानी नहीं देता है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, एक ही साथ आपको इसी वीडियो में पता चलने वाला है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है दोस्तों कि बोरिंग करने के बाद आपको सबसे पहले तो इस तरह के इस पाइप डाले जाते हैं। अब पाइप जो डलेगा, सबसे पहले आप स्ट्रेनर पाइप डालते हैं। स्ट्रेनर पाइप डालने के साथ साथ उसके बाद आपको पीवीसी पाइप डालना पड़ता है। अब कितना बोर होता है ये भी मैं आपको बताता हूं कि कम से कम आपको 1 फुट का बोर करना ज़रूरी है। और गहरा कितना होना है दोस्तों, 100 मीटर, लगभग 300 फुट। इससे क्या होगा कि आपका जो बोर है वो हमेशा सही रहेगा। और रही बात कि ये जो डेप्थ है वे एरिया वाइज मैं बता रहा हूँ डिफर करता है दोस्तों, मीन्स कहीं कहीं हो सकता है 300 फुट से ज़्यादा भी आपको बोर करना पड़ सकता है, उसके लिए आपके खर्चे जो हैं वो एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें थी। अब हायर आप बोर रखेंगे, ये आपके एरिया से पता चल जाएगा कि आसपास के बोर कितने हैं, उसी के हिसाब से आपको बोर करवाना उचित होगा। अब रही बात कि यहाँ पे देखिए इसके बाद क्या करना है। बोर के बाद सबसे पहले ये ध्यान देना है कि 300 फुट का बोर है तो लगभग आपको 210 फुट पे पंप रखना जरूरी होगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब सबसे पहला काम क्या आता है कि बोरिंग करने के बाद आपको बॉटम प्लग लगाना है। बॉटम प्लग लगाने के बाद 15 मीटर तक लगभग पीवीसी 150 का 6 इंची पाइप लगानी है। फिर आपका स्ट्रेनर पाइप मीन्स जो जालीदार पाइप है वो चालू होगा। उसके बाद 4 इंच का आप पाइप लगाएंगे और फिर टॉप तक उसी पाइप को लेकर चले आएंगे। अब पाइप की लोअरिंग मेथड, ये सारी चीज़ें नॉर्मल लगभग सबको पता है कि जैसा वीडियो में दिख रहा है इसी तरह से पाइप की लोअरिंग या बाकी जो ज्वाइंट हैं वो प्रॉपर आपको इसी तरह से करने होंगे सीलेंट लगाकर। अब सबसे अंत का काम आता है जब पाइप वाइप सब डल जाती है तो डेवलपमेंट ऑफ बोर का। अब कहेंगे बोर डेवलपमेंट क्या है। आपने देखा होगा कि जब बोर कर देते हैं तो उसके अंदर एक कंप्रेस्ड एयर भरते हैं कि जितना भी पाइप के अंदर या फिर जो बोर के अंदर जो कचरा है वो पूरा निकल जाए। और साथ ही साथ इसके पहले एक चीज़ और आपको ध्यान देना है कि बोर के किनारे किनारे आपको ग्रेवल पैकिंग करनी ज़रूरी है। ग्रेवल पैकिंग मीन्स दानेदार कंकड़ आता है मार्केट में, जो पाइप के चारों तरफ पूरे फुल बोर में आपको भरना ज़रूरी है। यही गलतियां होती हैं कि आप क्या होता है, ग्रेवल डालते नहीं हैं और बाद में वो पानी देता नहीं है और आप कहते हैं कि अरे बोर ख़राब हो गया या फिर चोक हो गया। दूसरी बात कि वो ग्रेवल डालने के बाद जब आप डेवलपिंग करेंगे तो ये डेवलपिंग में ये ध्यान देना है आपको, पानी जब तक साफ नहीं आता तब तक आपको डेवलपिंग करना ज़रूरी है। और जैसे ही पानी थोड़ा सा साफ होता है आपकी डेवलपिंग लगभग कंप्लीट होती है। फिर आप पंप इंस्टॉल करके इस तरह से मोटर को भी कम से कम 4 से 5 घंटे तक चालू रखें। अब रही बात की खर्चे की कि पूरी एक्टिविटी में क्या खर्चे होंगे। अब यहाँ देख लीजिए ट्यूबवेल कॉस्ट 70 मीटर हमने कंसीडर किया है, मीन्स जो बोर होगा वो 100 मीटर के लिए होगा, ऑलरेडी मैं वीडियो में बता चुका हूँ। अब यहाँ देखिए लगभग खर्चे क्या क्या आते हैं, एक्टिविटीज़ वाइज बताता हूँ। पहले आप बोरिंग करेंगे 300 mm का, मीन्स 1 फुट और 100 मीटर डेप्थ तक, मीन्स 300 फुट तक आप बोर करेंगे, लगभग 35,000 रुपये आपके खर्च होने वाले हैं। फिर उसके बाद PVC स्ट्रेनर पाइप आएगा 15 मीटर तक, जिसको आप 8500 लगभग 8,500। फिर जो पाइप आते हैं मीन्स 6 इंच का और 4 इंच का, कितना मीटर, पहले 25 मीटर, फिर उसके बाद 30 मीटर जो है 4 इंच का पाइप लगना है, उसमें लगभग 30,000 आपके खर्च होने वाले हैं। अब रही बात की ग्रेवल पैकिंग, जो मोटे मोटे कंकड़ की बात कर रहा था कि पाइप के चारों तरफ आपको भरना होगा गड्ढों में, उसके लिए आपका लगभग 3500 रुपये खर्च होने वाले हैं। अब बात आती है बॉटम प्लग। आपने देखा होगा कि जब भी बोर होता है, बोर के नीचे एक कैप लगा दी जाती है, इस कैप को ही आप कहते हैं, फिर टॉप में भी एक कैप लगा होता है। अब यही जो है ये बॉटम प्लग है, लगभग 230 रुपये इसमें खर्च होने वाले हैं आपके। और जो टॉप प्लग है, टॉप प्लग में 210 और 1 HP motor का अभी आप कोई भी खरीद करेंगे तो लगभग 9 से 9,500 रुपये आपको लग जाएंगे, यदि आप क्रॉम्पटन का या फिर किसी का ले रहे हैं तो। अब बात आती है कि डेवलपमेंट के लिए कि डेवलपमेंट ऑफ वेल क्या होगा। आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है कि डेवलपमेंट ऑफ वेल क्या है। इसमें लगभग 2000 रुपये खर्च होने वाले हैं, 2 से कहीं कहीं 4000 भी होता है, वो एज पर सॉइल है उसके ऊपर डिपेंड पड़ता है। तो इस तरह से यदि आप देखेंगे तो टोटल कॉस्ट 88,440 के लगभग आने वाली है। यदि ये दोनों कॉस्ट आप इंक्लूड कर लें तो लगभग 89,000 से आपका 95,000 के बीच में, यदि आप 300 डाया बोर कर रहे हैं और यदि 300 फुट का कर रहे हैं, तब आपका लगभग ये कॉस्ट आपकी आने वाली है। और ये 2024 का रिसेंट रेट में बता रहा हूँ आपको दोस्तों। तो इस तरह से इस वीडियो में इतना ही। अब मुझे विदा दीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में बने रहने के लिए।